नमस्ते मित्रों, आज हम जानेंगे कि आ, आपको बहुत लोगों को पता नहीं होगा कि आधार को Pan Card के साथ लिंक करना है और इसका लास्ट डेट 31 मार्च है। तो 31 मार्च 2022 इसका लास्ट डेट है और Aadhaar Card और Pan Card को लिंक करने के लिए डेडलाइन ख़त्म होने वाली जब होगी तब अभी भी लाखों ऐसे लोग हैं जिन्हें आधार Pan Card लिंक नहीं किया है। अगर आप भी ऐसे लोगों में शामिल हैं तो सतर्क हो जाएँ और आलस छोड़कर फटाफट यह काम निपटा लीजिए। डेडलाइन समाप्त होने के बाद लिंक करना न सिर्फ मुश्किल होने वाला है, बल्कि आपके ऊपर इस कारण दस हज़ार रुपये तक की पेनाल्टी भी लग सकती है। Pan Card और Aadhaar Card को लिंक करने की डेडलाइन 31 मार्च 2022 को समाप्त हो रही है। जो लोग डेडलाइन समाप्त होने पर के पहले आधार पैन लिंक नहीं करेंगे, उनके Pan Card 1 अप्रैल 2022 को इनवैलिड हो जाएगा। इतना ही नहीं, अगर आप किसी भी काम में ऐसा Pan Card सौंपेंगे जो इनवैलिड हो चुका है तो आपको दस हज़ार रुपये तक जुर्माना भरना पड़ेगा। ये आज तक की न्यूज़ है। आधार पैन लिंकेज करना ज़रूरी है, तो इसके लिए आप साइट में जाएं और साइट में जाके लिंक करें। तो Pan Card लिखें और Aadhaar Card लिंक ऐसा लिखें, कुछ मतलब ऐसा टाइप लिखेंगे तो आपके में मोबाइल में आ जाएगा। या N S D L Aadhaar card link या Pan Card लिंक करके लिखें तो आ जाएगा।